इस वीडियो में बताई गई या दिखाई गई सारी चीज़ें एजुकेशनल पर्पज़ के लिए हैं। इसका इस उपयोग करके किसी भी तरीके की इलीगल चीज़ों को मैं बढ़ावा नहीं देता और सख्त खिलाफ हूँ। तो कृपया करके इसे देखें और कुछ अच्छा सीखें। Let's start. नौ बज रहे हैं, स्टार्ट करते हैं। सो, मैंने एक वीडियो डाली थी इंस्टाग्राम पे जिस पे आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि मैंने कैसे एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस को कंट्रोल किया था। इसके लिए मैंने यूज़ किया था वाईफाई डिबगिंग या वायरलेस डिबगिंग का। ठीक है, चलिए let's start that. One two three. ठीक है, लाइट बंद कर देता हूँ। तो ये रहा होस्ट डिवाइस और ये रहा हमारा जो डिवाइस एक्सेस करेगा। प्ले स्टोर पे एक ऐप है, ठीक है, बग जैकर। वैसे तो ये टर्मक्स से भी किया जाता है, लेकिन जब ऐप है तो यूज़ कर लेते हैं। देखो, रुक जाओ, बग जैकर, ठीक, कुछ भी सर्च कर लो आएगा वही। एक सेकेंड, स्पे बग जैकर आ गया, आ गया। देखो ये पहली एप्लीकेशन, ठीक है, ये पहली एप्लीकेशन है, कर दो इसको इंस्टॉल। ठीक, तुम्हें होस्ट के डिवाइस की भी एक्सेस होनी चाहिए इसके लिए, ठीक है, और दोनों सेम वाईफाई नेटवर्क पे कनेक्ट होने चाहिए। एक से ज़्यादा फ़ोन भी हो सकते हैं, जैसे देखो ये भी सेम वाईफाई नेटवर्क पे कनेक्ट है और वो भी सेम वाईफाई नेटवर्क पे कनेक्ट है। इसको भी देख लो एक बार, सेम वाईफाई नेटवर्क पे कनेक्ट है। अब तुम्हें इसमें डेवलपर ऑप्शन इनेबल करना पड़ेगा। कैसे करोगे? सेटिंग्स ओपन करो, ठीक है, बिल्ड नंबर पर टैप करके तुम डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर सकते हो। और अगर शाओमी का डिवाइस है तो तुम मी यू आई जो उनका नंबर होता है उसको टैप करके इनेबल कर सकते हो, ठीक है। अब ये सब बिल्ड नंबर को टैप करोगे तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। पासवर्ड भी मांगेगा तो मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो गया इस पर, ठीक। अब क्या करना है, ध्यान देना, ये एक उसी पे काम करेगा, एंड्रॉयड 11 एंड हायर पे ही काम करेगा, ठीक है। बग जाकर इसमें ओपन कर लो। देखो दोनों डिवाइसेस है ना, ये एग्री कर दो एग्रीमेंट, वो भी यही बता रहे हैं कि एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही है, इसका कोई भी गलत इस्तेमाल आपको नहीं करना है। अभी यहाँ पे आपको शो होगा नो डिवाइस कनेक्टेड, ठीक है। अभी हम कनेक्ट करेंगे डिवाइस को, कैसे करेंगे देखो, जो तुम्हारा होस्ट डिवाइस है तुम आ जाना यहाँ पर, ठीक है, सिस्टम में, या फिर अलग-अलग तरीके से डेवलपर ऑप्शन होते हैं, एडवांस एंड डेवलपर ऑप्शन। यहाँ तुम्हें इनेबल करना है और नीचे आ जाओ, ठीक है, आ जाओ और नीचे। यूएसबी डिबगिंग का कोई काम नहीं है, ठीक है, मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। तुम्हें ऑन करना है वायरलेस डिबगिंग, ठीक है, इसको तुम ऑन कर दो। ऑन कर दिया तुमने, ठीक। अब इस फ़ोन में जिसमें तुम्हारा बग जैकर है उसमें ये बटन प्रेस करो, ठीक, किया तुमने।
ठीक, नो डिवाइस कनेक्टेड आएगा, ऐड ए डिवाइस कर सकते हो। यहाँ पे तुम अपनी स्क्रिप्ट भी डाल सकते हो, ठीक है। और ये काम किस पे कर रहा है, एडीबी पे। इसको मैं प्रेस कर देता हूँ, थोड़ा पुराना डिवाइस है ये। एक सेकेंड, हद है यार, रुक जाओ, हो गया। ठीक, अब यहाँ पे आ जाओ पेयर पे। ठीक, ध्यान से देखो, आ गए पेयर पे। यहाँ पे पोर्ट है और पेयरिंग कोड है। पहले इसको डिस्कनेक्ट कर दो यहाँ से, इसमें मैंने ऑलरेडी पेयर करके रखा है, रुको थोड़ा बैक कर देता हूँ मैं। ठीक, यहाँ से फॉरगेट कर दो इस डिवाइस को। ठीक, कर दिया, एवरीथिंग फाइन, दोनों एक ही वाईफाई पे कनेक्ट है। अब यहाँ पे pair device with pairing code, ठीक है, सेकंड डिवाइस से तुम्हें कोड लेना है। ठीक, अब देखो यहाँ पे कोड आ गया होगा। ठीक, अब एक बार दोनों का आईपी एड्रेस मैच कर लेना, अगर आईपी एड्रेस मैच कर रहा है तभी कनेक्ट होंगे। देखो 235 इसके भी लास्ट में है और 235 इसके भी लास्ट में, मैं दिखा देता हूँ 235 इसके लास्ट में है। अब इस कोड को इसमें तुम एंटर कर दो। ठीक, कोड है six two two one two seven, six two two one two seven. ठीक, अब पेयरिंग होने लगेगी। ठीक, कई बार होगा फेल्ड वगैरह आएगा तुम्हें, तो तुम्हें ट्राई करना है कई बार इसको। ठीक है, फिर पेयरिंग करो। ठीक, रॉन्ग पासवर्ड और कनेक्शन वॉज ड्रॉप, फिर ट्राई करो। ठीक है, अब देखो यहाँ पे शो हो गया डिवाइस कनेक्टेड। अब फिर इस बटन को दबाओ, ठीक, और कनेक्ट। ठीक, फिर देखो ये कई बार आएगा क्योंकि एंड्रॉयड जो है अपनी सिक्योरिटी चाहता है। यहाँ पे देखो पेयरिंग अनसक्सेसफुल आएगा, फिर एक बार चेक कर लेना कहीं दोनों वाईफाई सेम पे कनेक्टेड है कि नहीं। ठीक, अब फिर एक बार रिट्राई करो क्योंकि एक बार में नहीं होगा, तुम कितना भी ट्राई कर लो एक बार में नहीं होगा। ठीक, अब पेयरिंग कोड चेंज हो गया, फिर वही स्टेप, ये रहा तुम्हारा दूसरा डिवाइस, यहाँ पे आ जाना तुम, इसको दबा देना एक सेकेंड। ठीक, पेयर और पेयरिंग कोड चेंज कर दो। कोड क्या है, eight zero eight eight seven zero, इसमें भी डाल दो, एक second, eight zero eight eight seven zero. ठीक, अब देखो आ गया तुम्हारा दूसरा डिवाइस। ठीक है, एक बार फिर दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे तुरंत ऐड हो जाएगा कोड डालते ही, पेयर डिवाइस में ऐड हो गया। ठीक है, अब तुम कर लो कनेक्ट, और ये देखो हो गया कनेक्ट। अब तुम इसको हटा दो, काम ख़त्म। ठीक, अभी यहाँ पे टाइम लेगा कनेक्ट करने में, देखो कितना टाइम लेता है, हो गया कनेक्ट। कई लोग कह रहे थे कि फेक है, ये है, वो है, नाटक है। फेक नहीं है, स्क्रीन मिररिंग भी नहीं है। अब तुम यहाँ से सारे स्क्रिप्ट परफॉर्म कर सकते हो, करके दिखाएं। जैसे कि अब तुम यहाँ पर उसको पावर ऑफ कर, स्टेटस बार देखो आ गई स्टेटस बार उसकी, ठीक है। इसमें कुछ फेक दिख रहा है तुम्हें? रुक जाओ रुक जाओ, फिर देखो वो रहा डिवाइस, ये रहा ये, ठीक है। अब अब इसको हम सारी एडीबी कमांड, और पता है यहाँ से तुम फैंटम टास्क किलर भी ख़त्म कर सकते हो। स्क्रीन शेयर कर दिया, देखो आ गई स्क्रीन ना, ये देखो, देखे, ठीक। वैसे तो ये बिना ये सब परमिशन <laughs> दिए भी हो जाता है, लेकिन वो अनइथिकल कैटेगरी होती है, तो मैं केवल इथिकल ही सिखाता हूँ। अनइथिकल अगर मैं तुम्हें सिखा दूँ तो तुम बिना पासवर्ड, बिना ये सब वाईफाई डिबगिंग वगैरह का भी दूसरे डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हो, बट वो अनइथिकल में आता है, और मैं भी कोई अनइथिकल चीज़ नहीं सिखाता हूँ, ठीक है। अब बैक आ जाओ, ऐड ज़रूर देते हैं कुत्ते, मुझे पता था। <laughs> ठीक, इवन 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 इतनी इसमें पावर है कि तुम इससे उसको रीस्टार्ट या पावर ऑफ भी कर सकते हो। ये देखो रिबूट डिवाइस किया, रीस्टार्ट हो जाएगा। एडीबी यानी एंड्रॉयड डिबगिंग ब्रिज, ठीक है। ये देखो हो गया रीस्टार्ट। सो ये कोई फेक नहीं है, ये कोई स्क्रीन मिररिंग नहीं है, ये वाईफाई डिबगिंग का यूज़ है। यूजुअली बाई वाईफाई डिबगिंग का यूज़ करके तुम्हारे फ़ोन में बूट लोडर अनलॉक किया जाता है या काफ़ी चीज़ें की जाती हैं, लेकिन तुम एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में ये इस, हाँ मोटो पतलो, इस ऐप से कर सकते हो, ठीक है। बग जैकर तुम केबल लगा के भी कर सकते हो टीजी से, बट ये कूल लगता है ना। इसके लिए तुम्हें सेकंड पर्सन के फ़ोन की एक्सेस होनी चाहिए, उसकी परमिशन लेके तुम एक्सेस ले सकते हो। और मैं ये केवल सेफ्टी के लिए बताया कि किसी और नेटवर्क से ना कनेक्ट किया करो, क्योंकि और भी कई तरीके ऐसे हैं जिनसे बिना कोई डेवलपर ऑप्शन, बिना कुछ डायरेक्ट तुम्हारे एंड्रॉयड की एक्सेस ली जा सकती है। Thank you. ये करना दोस्तों के साथ करना मज़ा आएगा। दोस्तों क्या, तुम्हें कोई फ़ोन मिल जाए ना, तुम एक बार करके देखना, वो परेशान हो जाएंगे। और ये जो ऊपर ऑप्शन आता है ना यूएसबी डिबगिंग इनेबल, उसको भी तुम हटा सकते हो। कैसे हटा सकते हो? उसको होल्ड करो, देखो परमानेंट तो नहीं ऑफ कर सकते, लेकिन एक घंटे दो घंटे के लिए तुम सैमसंग या और डिवाइसेस में कर सकते हो, ठीक है। Thank you. ऐसे ही वीडियोस के लिए मुझे फॉलो करो, सब्सक्राइब करो। Thank you.